दोस्तों, क्या आपको पता है PAN card के 10 नंबर का मतलब? शायद नहीं जानते होंगे आप। बिल्कुल, और यही हम आज के वीडियो में आपको बताएंगे। दोस्तों, PAN card आपके फाइनेंशियल रिकॉर्ड का अहम दस्तावेज होता है। जिस तरह ये अहम है, उसी तरह इसका नंबर भी खास होता है। इन नंबरों और अल्फाबेट का कुछ ना कुछ मतलब होता है। चलिए आपको इसकी जानकारी देते हैं। PAN card यानी permanent account number अब अहम दस्तावेजों में से एक हो गया है। इनकम टैक्स भरने के साथ बैंक खातों से जुड़े कामों में इसकी जरूरत पड़ती है। साथ ही यह आपके फाइनेंशियल लेन देन के मामले में काम आता है। आपको बता दें कि PAN card 10 alpha numerical number होता है। इसे डिपार्टमेंट ऑफ इनकम टैक्स आवंटित करता है। क्या आपने कभी सोचा है कि इन अल्फा न्यूमेरिकल नंबर का मतलब क्या होता है? क्यों इन्हें अल्फा न्यूमेरिकल तरीके से ही लिखा जाता है? अगर आपको ये पता नहीं है तो हम इसकी सारी जानकारी अभी आपको देने वाले हैं। तो चलिए जल्द से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, लाइक करना ना भूले। तो दोस्तों, PAN card के नंबरों का मतलब आपको बता दें कि PAN card में अल्फा न्यूमेरिकल 10 अंक होते हैं। उसे आईटी डिपार्टमेंट, यूटीआई या एनएसडीएल के जरिए जारी करता है। ये किसी मोबाइल नंबर की तरह रैंडम नहीं होता है, बल्कि इसके हर एक अल्फाबेट या न्यूमेरिक के पीछे एक इंफॉर्मेशन छुपा होता है। PAN card के 10 डिजिट में पहले 5 डिजिट अल्फाबेट होते हैं, इनके पीछे 4 न्यूमेरिक होते हैं और अंत में फिर एक अल्फाबेट होता है। PAN card में शुरुआत के 5 कैरेक्टर्स में से पहले 3 कैरेक्टर्स आयकर की अल्फाबेट सीरीज को दर्शाते हैं, जो कि ट्रिपल ए से लेकर ट्रिपल जेड तक के बीच इनकी सीरीज में होते हैं। चौथा कैरेक्टर ये दिखाता है कि आयकर विभाग की नजर में आप क्या है। हर अक्षर का कुछ ना कुछ मतलब होता है, जैसे कि इंडिविजुअल टैक्स पेयर के लिए आयकर विभाग चौथे कैरेक्टर के रूप में पी का इस्तेमाल करता है, कंपनी के लिए सी इस्तेमाल होता है, हिंदू अविभाजित परिवार एचयूएफ के लिए एच का इस्तेमाल होता है, व्यक्तियों का संघ एओपी के लिए ए का इस्तेमाल होता है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स बीओआई के लिए बी का इस्तेमाल होता है, सरकारी एजेंसी के लिए जी का इस्तेमाल होता है, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन के लिए जे का इस्तेमाल होता है, लोकल अथॉरिटी के लिए एल का इस्तेमाल होता है, फर्म लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के लिए एफ का इस्तेमाल होता है, ट्रस्ट के लिए टी का इस्तेमाल होता है। नाम का पहला अक्षर भी होता है शामिल। PAN card का पांचवा कैरेक्टर आपके सरनेम के पहले कैरेक्टर को दर्शाता है।
जैसे आपका सरनेम राजपूत है तो आपके पैन नंबर का पांचवा कैरेक्टर आर होगा। वही non individual PAN card holders के लिए उनके पैन नंबर में पांचवा कैरेक्टर उनके नाम का पहला अक्षर होगा। अगले चार कैरेक्टर्स हमेशा न्यूमेरिक होते हैं, जो पैन कार्ड की सीरीज के लिए सिक्वेंशियल नंबर होते हैं और ट्रिपल जीरो वन से लेकर नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक की संख्या के बीच में होते हैं। आपके पैन नंबर का आखिरी कैरेक्टर हमेशा एक अल्फाबेट होता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी ये जानकारी? पैन कार्ड के 10 नंबर और उसका मतलब भी आज हमने जान लिया है। तो ऐसे ही रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। देखते रहे Gajab News.